वही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज जम्मू पहुंचे जहां उन्होंने 32,000 करोड रुपे की विकास परियोजनाओ का उद्धाटन, लोकारपन और शिलान्यास किया पी एम मोदी ने कश्मीर घाटी में पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया, पी एम मोदी ने कारिक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि हमने विक्सित जम्मू कश्मीर का संकल्प लिया है, हम विक्सित जम्मू कश्मीर बना कर रहेंगे पिये मोदी ने कारिकरण को सम्मधित कर दूए कहा कि हमने विक्सित जम्मू कश्मीर का संकर्प लिया है हम विक्सित जम्मू कश्मीर बना कर रहेंगे पिये मोदी ने कहा कि आज यहाँ पर कई हजार करोड के पुजिट का उदगाटन और शिरानास किया गया इन सभी उद्गाटनों के लिए आप सभी को बधाई जिन युवाओं को नियुक्ति पत्र दिये गए हैं उनको भी बहुत बधाई जम्मू कश्मीर को विक्सित बनाने के लिए सरकार महिलाओं युवाओं सभी पर फोकस कर रही है पियम मोदी ने कहा कि बीते दस वर्षों में देश में 15 एम्स स्विक्रित हुए हैं जिन में से एक यहां आज उद्गाटित किया गया पियम मोदी ने कहा कि मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि लोग सभा चुनाओं में भाजपा को 370 सीटे दीजिए और NDA को 400 पार कर दीजिए इक बारी इक बारी परतियाई इस दुग्गर भूमे पर आयाई मिंगी बड़ा शेल लगा कर दे दुग्रे बड़े मिलन सार ने ए जिन्ने मिलन सार ने उन्नी गाए मिठी इंदी बाशा आये तांगे ते डुग्गर दी कवित्री पदमा सतदेव ने आखे दाये मिठी जी ने डोग्रे याँ दी बोली ते खंड मिठे लोग डोग्रे साथ्यों मैंने जज़ा कहा मेरा नाता करीब 40 साल से भी जादा फुराना आप लोगों से लगाता रहा है बहुत कारकम मैंने किये हूँ बहुत बार आया हूँ और अभी जीतरी सिंग ने पता है इस मैदान में भी किया है लेकिन आज का ये जन सहलाब आज का आपका जनूम आपका ये उत्सा और मौसम भी विप्रित फंड भी है बारिज भी हो रही है और आप मेंसे एक हिलता भी नहीं है और मुझे तो बतायागा कैसे तीन सान आप रहे जहां पर बहुत बड़ी मात्रा में स्क्रीन लगा करके लोग बैटे हुए है जम्म कश्वीर के लोगों का ये प्यार आप इतनी बड़ी संख्या में आँ दूर दूर से आए